इंटरनेशनल मार्केट में शुगर की कीमतों में रिकॉर्ड तेजी आई है। अमेरिका में चीनी छह साल की ऊंचाई पर पहुँच गई है। दरअसल दिसंबर में आईसीई चीनी पाँच प्रतिशत से ज्यादा बढ़ गई है, जबकि बीस दशमलव आठ लाख बिलियन टन डॉलर की ऊंचाई तक भाव पहुँच चुके हैं। 2022 में अब तक आईसीई चीनी आठ फीसद चढ़ी है। चीनी में तेजी की वजह पर नजर डालें तो ब्राजीलियन करेंसी में मजबूती से चीनी में तेजी आई है। आपको बता दें कि ब्राजील चीनी का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर देश है। वहीं सप्लाई कम होने से भी शुगर की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है और वहीं मौसम खराब से फसल में गिरावट की उम्मीद जताई गई है। गौरतलब है कि थाईलैंड, ऑस्ट्रेलिया, यूएस में फसल घटी है। भारत से सप्लाई कम होने से भी कीमतों को सपोर्ट मिलता दिखाई दिया है। उधर 2022-23 सीजन में चीनी का उत्पादन बढ़ने की उम्मीद की जा रही है, जबकि महाराष्ट्र में 10 फीसद तो यूपी में 5 फीसद उत्पादन बढ़ने की उम्मीद है। 2022-23 के लिए देश में चीनी का प्रोडक्शन तीन करोड़ पैंसठ लाख टन रहा, जबकि कैरी ओवर स्टॉक में 60 लाख टन देखने को मिला। वहीं देश में खपत दो करोड़ पिचहत्तर लाख टन रही, जबकि export को 60 लाख टन मंजूरी मिली है। वहीं टीआरक्यू के तहत export चौदह हजार चार सौ सैंतालीस टन रहा है। चीनी के ओपनिंग स्टॉक पर नजर डालें तो वित्त वर्ष 2021-22 में तिरासी लाख टन स्टॉक रहा, जबकि वित्त वर्ष 2022-23 में 60 लाख टन रहा है। आपको बता दें कि महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश और कर्नाटक चीनी के बड़े उत्पादक राज्य हैं। Bureau report, market times TV.